और आपका धन्यवाद है जो आप एक शॉर्ट नोटिस में यहाँ इस प्रेस वार्ता के लिए आए हैं। बंधुगण, कल पूरे देश ने देखा था कि इस प्रकार भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी ने एक ट्वीट करके congress party के टूल किट को देश के सामने एक्सपोज किया था, देश के सामने उजागर किया था। किस प्रकार जब देश एक पैंडेमिक से गुजर रहा है, जो सौ वर्षों में पहली बार पूरे विश्व को झकझोर के रख रहा है, उस समय किस बदनीयती के साथ, किस खराब इंटेंशंस के साथ एक टूलकिट बना करके congress party देश में अफरा तफरी और भ्रम का माहौल बनाना चाहती थी, उसको आदरणीय नड्डा जी ने देश के सामने और मीडिया के सामने रखा था। तुरंत उसके बाद जब सत्य उजागर किया गया, बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि rather than giving explanation the Congress party plummeted the lowest, I would rather say the abysmal low in Indian politics by trying to file FIR against him. जवाब देने के बदले किस प्रकार नड्डा जी के खिलाफ केस हो, ये फेक डॉक्यूमेंट है, ये टूलकिट सत्य नहीं है, यह congress party का दलील रहा था। आज हम वो तथ्य लेकर आए हैं जिस तथ्य के माध्यम से यह साबित हो जाता है कि जिस टूलकिट को हमारे नेताओं ने, जिस टूलकिट को प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी ने देश के सामने रखा था, उस टूलकिट का ऑथर आखिर कौन है। आप लोग डोमेन एक्सपर्ट से बात करेंगे तो जो पेपर, टूलकिट वास्तविक रूप में एक पेपर होता है, रिसर्च पेपर होता है और भ्रमित करने के लिए टूल्स का जमावड़ा होता है। उसमें से एक पेपर जो कल हमने ट्वीट भी किया था, उस पेपर को जब डोमेन एक्सपर्ट्स ने उस पर रिसर्च किया कि आखिर ये पेपर जनरेट कहां से हुआ था, तो ये तथ्य देश के सामने और डोमेन एक्सपर्ट्स के सामने आया। आप देख सकते हैं कि ये जो इंफॉर्मेशन है वो ये पेपर का है जो टूलकिट हम बता रहे हैं। ऑथर कौन है? सौम्या वर्मा नामक एक महिला है जिसका नाम डोमेन एक्सपर्ट ने खोज करके निकाला है और ये प्रॉपर्टी ऑफ द पेपर में मौजूद है। आप देख सकते हैं ये 1.7 वर्जन है, पेजेस उसमें 6 हैं, रिजोल्यूशन, सिक्योरिटी इत्यादि सब लिखा हुआ है, किस प्रकार से क्रिएट हुआ और किस प्रकार मुख्यतः सेंट्रल विस्ता को लेकर वो जो विषय था जो हमने कल सेंट्रल विस्ता को लेकर भी आपके सामने वैनिटी प्रोजेक्ट शब्द का इस्तेमाल किया था, आप देख सकते हैं वो वैनिटी प्रोजेक्ट आप यहां देख सकते हैं उस पेपर में लिखा हुआ है। मैंने कल जो कागज आपको दिखाया था उसमें ये आप चौथा जो पैराग्राफ देख रहे हैं वैनिटी प्रोजेक्ट, ये पूरा का पूरा टूलकिट का हिस्सा है और आप उस कागज को यहां भी देख सकते हैं इन डिटेल, जो डिटेल वर्जन है जिसको लेकर आज हम ये खुलासा कर रहे हैं, जो टूलकिट का हिस्सा है वो आपको हम दिखा रहे हैं कि किस प्रकार से central Vista vanity project Modi ji के आ, उसको मोदी जी का घर, मोदी जी का पैलेस, मोदी जी का महल बताना है, ये कल हमने खुलासा किया था और आज उसकी ऑथर का नाम सौम्या वर्मा के रूप में सामने आ रहा है। सौम्या वर्मा आखिर कौन है? आप उसके मैडम के Facebook profile, social media profile इत्यादि में जा सकते हैं, जो मैं आपको दिखा रहा हूं, और उसमें स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि सौम्या वर्मा जो है वो office of professor M V Rajeev Gowda, member of parliament, उनसे वो कनेक्टेड हैं। अर्थात जो एआईसीसी रिसर्च विंग है, जिसको कि हेड प्रोफेसर गौड़ा करते हैं, उनके रिसर्च विंग के साथ वो कनेक्टेड है। आप यहां देख सकते हैं। अब मैं कुछ महत्वपूर्ण तस्वीरें दिखाऊंगा कि ये सौम्या वर्मा जी आखिर कौन है, ताकि congress party सौम्या वर्मा को नकार न दे। आप देख सकते हैं सौम्या वर्मा यहां बैठी हुई हैं दो महत्वपूर्ण लोगों के साथ। वैसे अनेक महत्वपूर्ण लोग हैं, उसमें राहुल गांधी भी शामिल हैं और प्रोफेसर गौड़ा भी शामिल हैं। प्रोफेसर गौड़ा जो एआईसीसी रिसर्च टीम को हेड करते हैं और राहुल गांधी जो उस समय तत्कालीन अध्यक्ष थे congress party के, उनके साथ ये रिसर्च टीम की फोटो, और यूं कहा जाए तो ये जो टूलकिट मैनेजर्स हैं उनके फोटो को आप देख सकते हैं। मैं पूरे देश को दिखाना चाहता हूं। मैडम यहां बैठी हैं, उनका नाम सौम्या वर्मा है। आप एक दूसरी तस्वीर भी देख सकती हैं, इसमें भी आप सौम्या वर्मा जी को पूरे रिसर्च एआईसीसी रिसर्च टीम के साथ जो प्रोफेसर राजीव गौड़ा हेड करते हैं, बीच में आप देख सकते हैं प्रोफेसर राजीव गौड़ा बैठे हैं और बाकी पूरी टीम के साथ सौम्या वर्मा जी को भी आप देख सकते हैं इसमें। और भी मैं तस्वीर दिखा रहा हूं, यहां देखिए प्रोफेसर राजीव गौड़ा के साथ सौम्या वर्मा जी बिल्कुल उनके साथ मौजूद हैं और ये पूरी टूलकिट गैंग, यहां आप टूलकिट गैंग को भी देख सकते हैं। ये वही गैंग है जिन्होंने देश को अपमानित करना, किस प्रकार से सेंट्रल विस्ता को लेकर झूठ फैलाना, वेंटिलेटर्स को लेकर झूठ फैलाना, किस प्रकार मोदी जी के इमेज को टार्निश करने का प्रयास करना, इस सब का जो निर्माता है, जो ऑथर है, वो ये गैंग है। आप आगे भी जो मैंने दिखाया था, मैं इसके कलर्ड पिक्चर को दिखाता हूं। ये सोशल मीडिया प्रोफाइल में सौम्या वर्मा स्पष्ट रूप से कहती हैं कि वो एआईसीसी रिसर्च के साथ जुड़ी हुई हैं और तो और वो राजीव गौड़ा जी के ऑफिस के साथ संबंध रखती हैं। और मैं एक और सोशल मीडिया का पोस्ट दिखाना चाहूंगा जिसमें ये स्थापित होता है। ये एक सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा गया है वर्किंग ऑन द मैनिफेस्टो, और ये सोशल मीडिया टीम है जो मैनिफेस्टो टीम थी दिल्ली के चुनाव के समय congress party का। तो वर्किंग सेकेंड फरवरी 2020 का ये पोस्ट है और लिखा हुआ है, and I quote, working on the manifesto of our national capital Delhi has been a cherishing and learning experience. I owe a lot of Indian National Congress to give youngsters to be part of such an important exercise. Thanks to Professor Rajiv Gowda for his experience and working under the guidance of Mr. Ajay Maken, Mr. Subhash Chopra, Ms. Kiran Walia, Sarmishtha ma'am has certainly been a treat to our minds. But mention that Amitabh, Pooja Chopra Bahri and Soumya Verma and Sonali Thangia are uh, certainly amongst the best colleagues to work for long hours. Congress वाली Delhi manifesto to launch AICC research department. आप खुद देख सकते हैं एआईसीसी रिसर्च डिपार्टमेंट की वो एक अहम हिस्सा ही नहीं बल्कि मुख्य भूमिका में वो रहती हैं सौम्या वर्मा जी।
और मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है, जिस प्रकार से हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने, हमारे पार्टी के बड़े नेताओं ने इस सत्य को जनता के सामने प्रतिपादित किया और कोई राजनीति के लिए नहीं किया, देश के नाम को बदनाम करने के लिए इंडियन वेरिएंट वायरस को इंडियन वेरिएंट का नाम देने का जो होड़ चल रहा है, देखिए इसमें भी प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, ये टूलकिट के तो ऑथर को हमने उजागर किया। और तो और मैं आपको एक और ट्वीट राहुल गांधी का दिखाना चाहता हूं। यह ट्वीट आप देख सकते हैं राहुल गांधी जी का, ये नौ, नौ मई के आसपास का है और इसमें क्या लिखा है, मोविड, कोविड को इन्होंने नाम मोविड दिया है। कल हमने दिखाया था कि राहुल गांधी ने किस प्रकार से इस टूलकिट के माध्यम से इंडियन वेरिएंट नाम को और मोदी स्ट्रेन नाम को आगे बढ़ाने की कवायद की थी, और आज आप खुद देख सकते हैं प्रत्यक्षम किम प्रमाणम मोविड पेंडेमिक, अर्थात पूरे विश्व जिसको कोविड के नाम से जानता है, कहीं ना कहीं एक, एक बिल्कुल कंसर्टेड एफर्ट है congress party का इसमें प्रधानमंत्री जी के नाम और भारत के नाम को घसीटने का। साथ ही आप राहुल गांधी जी के दूसरे ट्वीट भी देख सकते हैं। एक ट्वीट में जो यहाँ आपके सामने मैं प्रस्तुत करता हूं, ये बहुत पुराना ट्वीट है उनका इस पैंडेमिक के समय का, और उन्होंने उसमें लिखा है कि the Indian corona virus variant reaches Switzerland. जो इंडिया की वेरिएंट है वो अब स्विट्जरलैंड पहुंच गया है और इंडियन कोरोना वायरस, आप सोचिए जो हम कल बता रहे थे प्रत्यक्षम किम प्रमाणम, वो प्रत्यक्ष मौजूद है। और तो और ये सोनिया जी हैं, सोनिया फेलेरियो, इनके पिताजी एमपी हैं congress party के, और ये खुद लिख रहे हैं, I have named the so called Indian variant the Modi variant in the honour of the person most directly responsible for it. और ये है 9 मई 2021 का, मतलब टूलकिट सामने आने से पहले का। और शशि थरूर जी बड़े नेता हैं congress party के, उन्होंने भी इंडियन वेरिएंट कह के अपने कई ट्वीट्स में इस वायरस को संबोधित किया है। तो जो कल हम बता रहे थे वो बिल्कुल एविडेंसेस स्पीक फॉर देमसेल्फ, जो एविडेंस आपके सामने आज हम रख रहे हैं वो अपने आप ही इस विषय को स्थापित करते हैं। और सौम्या वर्मा जो ऑथर हैं, आज ये विषय पूरे देश के सामने स्थापित हो चुका है। मैं इतना ही कहना चाहूंगा और मैं अपील करना चाहूंगा कि आज देश सोनिया जी और राहुल जी से सवाल पूछ रही है कि आखिरकार यह जो टूलकिट था उसका ऑथर आज सामने आया है। Soumya Verma, does she work in AICC research wing under Rajiv Gowda और not, is the answer which we are seeking. क्या सौम्या वर्मा जी कांग्रेस की कार्यकर्ता हैं? क्या सौम्या वर्मा जी एआईसीसी रिसर्च विंग में काम करती है? क्या सौम्या वर्मा जी राजीव गौड़ा के निहित काम करती है? और क्या वो इस टूलकिट की ऑथर नहीं है? congress party इसका जवाब दे। धन्यवाद।